C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का ग्यारहवां पाठ, Yahan se wahan, railgadi. आओ बच्चों खेल दिखाएँ, छुक छुक करती rail चलाएँ, सीटी देकर सीट पर बैठो, एक दूजे की पीठ पर बैठो, आगे पीछे पीछे आगे line से लेकिन कोई न भागे। सारे सीधी line में चलना, दोनों आँखें मीचे रखना, बंद आँखों से देखा जाए, आँख खुले तो कुछ ना पाए। railgadi छुक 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 छुक, बीच वाले station बोले रुक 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 रुक, तड़क भड़क लोहे की सड़क, तड़क भड़क लोहे की सड़क, Yahan se wahan, wahan se yahan, Yahan se wahan, wahan se yahan, छुक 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 छुक, लाइट्स आती पार कर जाती, बालू रेत आलू का खेत, बाजरा धान बुढ़ा किसान, हरा मैदान मंदिर मकान चाय की दुकान। railgadi छुक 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 छुक, बीच वाले station बोले रुक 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 रुक। पुल पगडंडी टीले पे झंडी, पानी का कुंड पंछी का झुंड, झोपड़ी झाड़ी खेती बाड़ी, बादल धुआँ मोठ कुआँ, कुएँ के पीछे बाग बगीचे, धोबी का घाट मंगल की हाट, गाँव में मेला भीड़ झमेला, दीवार टट्टू सवार, railgadi छुक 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 छुक, बीच वाले station बोले रुक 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 रुक। ये kavita हरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने लिखी थी। तो कैसी लगी ये kavita? क्या तुम railgadi में बैठे हो? कब कब? क्या railgadi कहीं भी चल सकती है? क्यों? इस kavita में लोहे की सड़क किसको कहा गया है? kavita में railgadi कहाँ कहाँ से होकर गई है? बताओ तो। तुम किस किस वाहन पर बैठे हो? उनके नाम कॉपी में लिखो। आओ तुम्हें कुछ बच्चों से मिलवाएँ और पता करें कि उन्होंने अपनी छुट्टियाँ कैसे बिताईं। मैं चाचा जी के पास दिल्ली गई थी। रेलवे station से उनके घर पहले तो बस से जाते थे, पर इस बार तो मज़ा आ गया। हम railgadi में बैठकर ज़मीन के नीचे सुरंग से होते हुए गए। सुरंग में जाते हुए एहसास ही नहीं हुआ कि ऊपर कारें सरपट भाग रही होंगी। दूसरा बच्चा बोला, मेरी तो बुआ की शादी थी, इतने सारे रिश्तेदार मिले, खूब खाया पिया और खेले। बड़े भैया भी अमेरिका से आए थे हवाई जहाज़ में बैठकर। सोचो तो अजीब लगता है, इतनी दूर से आए पर एक ही दिन में पहुँच गए। दुल्हन बनी बुआ को जब डोली में ले जा रहे थे तब वह बहुत सुंदर लग रही थी।
तीसरी बच्ची बोली, मैं अपनी नानी के घर केरल गई थी। वे जहाँ रहती हैं, Aas Paas पानी ही पानी है। उनके घर जाने के लिए घूम कर जाते तो station से बस या टैक्सी ले सकते थे, पर हम सीधे नाव में गए। कुछ अजीब लगा, पर अच्छा भी। चौथा बच्चा बोला, हम लोग छुट्टियों में शिमला घूमने गए। ऊँचे ऊँचे पहाड़ों पर जब टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर बस चलती है तो नीचे देखकर बहुत डर लगता है। शिमला में हमें बहुत पैदल चलना पड़ा। मेरी दादी तो जल्दी ही थक जाती थी। हम उन्हें घोड़े पर बिठा देते थे। मैं तो मज़े से पैदल चलता था, थकता भी नहीं था। अगली बच्ची बोली, मेरी खाला तो मेरे घर के पास ही रहती है। जब भी खाला के पास जाने का मन करता है, मैं झट अपनी साइकिल उठाती हूँ और पहुँच जाती हूँ उनके पास। माँ और छोटू तो रिक्शा पर बैठकर नानी के घर जाते हैं। एक और बच्चा बोला, इन छुट्टियों में मैं अपने मामा जी के गाँव गया था। उनके गाँव तक तो कोई बस ही नहीं जाती। हम लोग रेलवे station से बैलगाड़ी में बैठकर लहलहाते खेतों के बीच में से होकर गाँव तक गए। मुझे तो बैलों के गले में बंधी घंटियों की आवाज़ सुनना बहुत अच्छा लगा। अब बताओ, बच्चों ने किन किन वाहनों के नाम लिए? अच्छा बताओ, अपने घर से इन जगहों पर कैसे जाना चाहोगे? वाहन का नाम लिखो। घर से बाज़ार तक, घर से मित्र के घर तक, अपने घर से नानी के घर तक, अपने घर से समुद्र पार, अपने घर से नदी पार, अपने घर से पहाड़ पर किसी जगह, अपने घर से स्कूल तक। बताओ, इन जगहों पर किस वाहन से जाओगे? बड़ों से पूछकर बताओ कि आज से पचास साल पहले लोग कैसे आते जाते थे? क्या तब भी यही साधन थे? क्या तुम अनुमान लगा सकते हो कि 20 साल बाद लोग आने जाने के लिए किस किस तरह के वाहन का प्रयोग करेंगे? अपने घर के लोगों और दोस्तों से पूछकर बताओ। बताओ किससे पूछा और उसने क्या कहा? अपने से, दोस्त से क्या पूछा और उसने क्या कहा? चाचा से क्या पूछा और उसने क्या कहा? शिक्षिका से क्या पूछा और उसने क्या कहा? इसी तरह से जानकारी प्राप्त करो। अगर कोई छुक छुक की आवाज़ करे तो तुम झटपट पहचान ही जाते हो कि वे railgadi के लिए कह रहे हैं। क्या तुम इन आवाज़ों से वाहन को पहचान सकते हो? छुक छुक, इसका अर्थ है railgadi. पौ पौ, घर घर, पी पी, टप टप, train train. बताओ, ये कौन से वाहन हैं?
ये तो थी एक एक वाहन की आवाज़। जब सड़क पर एक साथ कई वाहन आवाज़ें करते हुए चलते हैं तो कैसा लगता है? शोर मचता है ना? मचता है ना कितना शोर? तुमने सबसे ज़्यादा शोर कहाँ सुना है? क्या तुम्हें इतना शोर अच्छा लगता है? क्यों? Yahan se wahan. अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का ग्यारहवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.